आज की recipe में हम एक summer drinks बना के तैयार करेंगे। तो आज हम बनाएंगे कच्चा आम और पुदीना की शरबत। अभी गर्मी का सीज़न शुरू हो रहा है तो बहुत सारे ठंडा ठंडा चीज़ घर में बन रहा है। ये वाला जो ड्रिंक्स है तबीयत के लिए भी अच्छा है और पीने के लिए भी बहुत ही चटपटा और टेस्टी है। स्पेशली इन दिनों में बहुत सारा कैरी या कच्चा आम मार्केट में मिल रहा है, तो हम आराम से पुदीना और कच्चा आम से ये वाला ड्रिंक्स बना के तैयार कर सकते हैं। चलिए recipe शुरू करते हैं। ये दो कैरी है, इसमें से आज हम शरबत बना के तैयार करेंगे। इसको मैंने धो के क्लीन करके ले लिया है। पहले हम दोनों कैरियों को कट कर लेंगे। अभी हम इसका छिलका निकाल देंगे। छिलका निकालने के बाद कच्चा आम को पीसेस में कट कर लेंगे। दोनों आम को इसी साइज में medium size कट करके तैयार करेंगे। आम का बीच वाला हिस्सा को निकाल देंगे। दोनों आम को मैंने पीसेस में कट कर लिया है। तो अभी हम पीसेस को एक ब्लेंडर की जार में ले लेंगे। अभी हम इसमें मुट्ठी भर पुदीना के पत्ते ऐड करेंगे। दोनों चीज़ को अभी ब्लेंड करके ले आएंगे। दोनों चीज़ अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसमें मैंने हाफ कप पानी मिला के इसको ब्लेंड किया है। केरी और पुदीना की पेस्ट को इस बाउल में ले लेंगे। एक गिलास पानी इसमें ऐड करेंगे। इसमें डालेंगे टू tbsp शक्कर। शक्कर आप अपनी टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। अभी डालेंगे काला नमक half teaspoon. One four teaspoon ले लेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर। अभी हम सारे Ingredients को मिक्स कर लेंगे। भुना हुआ जीरा पाउडर और काला नमक से ये जो ड्रिंक्स है इसका जो फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। एक छन्नी में अभी हम शरबत को छान लेंगे। आप देख सकते हैं इसमें जो दरदरा अंश है, जो टुकड़ा है कच्चे आम का, वो सब अलग होके निकल जाए। कितनी क्वांटिटी में ठंडा पानी एक्स्ट्रा मिलाना है और उसके साथ शक्कर और काला नमक वगैरह इस टाइम आप इसमें टेस्ट करके डाल के मिला सकते हो। सर्विंग के लिए अरेंज करेंगे। ग्लासेस में हम डालेंगे पुदीना और करी की शरबत को। ऑलरेडी इसमें मैंने ठंडा पानी मिला के ब्लेंड किया था। ग्लासेस में कुछ आइस क्यूब्स ऐड करेंगे।
अभी हमारा केरी पुदीना का शरबत बनके तैयार है। इसको बनाना भी आसान है और पीने के लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसको हम फ्रिज में रख के भी चार छः दिन तक यूज़ कर सकते हैं। ये वाला रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको रेसिपी अच्छा लगा तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और एक लाइक ज़रूर करें। रेसिपी के बारे में आपके अनुभव कमेंट सेक्शन में शेयर करें।